कई घंटों से लगातार बार बार पतला दस्त हो रहा है और रुकने का नाम ही नहीं ले रहा है तो इसकी सिर्फ एक खुराक पी लेना और 5-10 मिनट के लिए इंतजार करना पानी की तरह पतला दस्त भी रुक जाएगा पेट में दर्द और गुड़गुड़ाहट भी बिलकुल खत्म हो जाएगी नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारी चैनल सरल घरेलू नुस्खे में दोस्तों पानी की तरह पतला दस्त कोई गंभीर बिमारी नहीं है गंदे हाटों से कुछ भी खा लेना या गंदा पानी पी लेने से ऐसा हो जाता है थंड के मौसम में थंड लगने से बी पतला दस्त होना सुरू हो जाता है और गर्मियों के मौसम में लू के लग जाने से पानी की तरह पतला दस्त होने लगता है पतला दस्त तब खतरनाक हो जाता है जब लगबग 20-30 बार पानी की तरह पतला दस्त हो जाए इसके साथ ही बराबर उल्टी भी आ रही हो 30 मिनट में अगर 3 बार से ज़्यादा पतला दस्त हो जाए तो इसका तुरंट घरेलू नुस्के की साहता से इलाज जरूर करना चाहिए इसके इलाज में जरा भी देरी नहीं करनी चाहिए तो आईए मैं आज आपको बताता हूँ कुछ ऐसे घरेलू उपाए जिनका प्रयोग करके आप पानी की तरह पतले दस्त को भी सिर्फ 5 मिनट में रोक पाएंगे जब भी कभी आपको पानी की तरह पतला दस्त सुरू हो जाए तो देर कब पके हुए दूद में आधे कटे हुए नीबु का रस मिला कर इसे तुरंत पी लीजिए इसे पीने के बाद 5-10 मिनट के लिए सीधा लेट जाएए 5-10 मिनट में ही पतला दस्त रुख जाएगा करने के तुरंत बाद आप एक ग्लास पानी ले लीजिए इस पानी में आपको मिलाना होगा एक चम्मच चीनी और अपनी चुटकी से एक चुटकी आपको इसमें नमक भी मिलाना है इसे अच्छी तरह से घोलना है और धीरे धीरे घोट घोट करके इसे पीना है ऐसा करने से सरीर का जो पानी दस्त बन के निकल गया है उस पानी की पूर्ती हो जाएगी सरीर में कमजोरी नहीं आएगी और अगर कमजोरी आ गई होगी तो वो भी दूर हो जाएगी दिन के वक्त अगर पतला दस्त हो तो इसे किसी भी तरह से आप रोक सकते हैं लेकिन रात के वक्त अगर पतला दस्त शुरू हो जाए तो ये बहुत ही ज़्यादा कस्टदाई हो जाता है अगर रात के वक्त आपको पतला दस्त शुरू हो जाए तब भी आप इस नुस्खे का प्रयोग कीजिए और भी तेजी से अगर आप पतला दस रोकना चाहते हैं, तो अपने नाभी पर आप प्याच के रस को लगाईए और सोजाईए, ऐसा करने से भी पतला दस तुरंत रोक जाता है, पेल दर्द रहेगा तो उसमें भी अराम मिल जाएगा, घबराहट और बेचानी नहीं होगी, अच्छी आएगी, दोस्तों ये थी आज की वीडियो जिसने मैंने आपको पानी की तरह पतले दस्त से तुरंत छुटकारा पाने का नुस्खा बताया, ये नुस्खे पसंद आये हो तो वीडियो को लाइक और शेर कीजिए, साथी चैनल को भी हमारे सब्सक्राइब मैं मिलता हूँ आपसे कले एक और नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए नमस्कार